तीन नई क्रिशी कानूनों के विरोध में किसानों का अंदोलन दिन प्रति दिन बढ़ता ही जा रहा है यानि किसानों का अंदोलन थमने का नाम ही नहीं ले रहा कई भार किसानों और सरकार की वारता भी हो चुती है पर कोई नतीजा नहीं निकल रहा है आज शुक्रवार को किसानों का धरना 23 दिन में परवेश कर चुका है किसान 23 दिनों से सर्दी की परवाह किये बिना दिल्ली के सिंदू बोटर पर आंदोलन रत है अभी हाल ही में संत बाबा राम सिंग ने आत्म हत्या कर ली है बताया जा रहा है कि किसानों की समस्याएं सरकार द्वारा ना सुलजाने पर वह बहुत दुखी हो गए और उन्होंने यह कदम उठा लिया है उनके इस कदम को लेकर भी शोक की लहर है किसानों का कहना है कि उनकी शहादत को किसी भी सूरत में व्यर्थ नहीं जाने दिया जाएगा जब तक क्रिशी बिल कानून रद नहीं होते वह आंदोलन रद रहेंगे बताये तो यहां तक भी जा रहा है कि किसानों को सडकों से हटाने की अरजी पर सुप्रीम कोट में गुरुवार को लगातार दूसरे दिन सुनवाई हुई है सुप्रीम कोट ने कहा कि किसान तब तक पर दर्शन कर सकते हैं जब तक इससे किसी की जिन्दगी को खत्रा नहीं होता कोट ने कहा कि किसानों को विरोध करने का हक है लेकिन किसी की संपत्ति या किसी की जान को कोई खत्रा नहीं होना चाहिए साथी सलाधी कि विरोध की तरीके में बदलाव करे किसी शहर को जाम नहीं किया जा सकता बताये तो यह भी जा रहा है कि अदालत ने सरकार से भी पूछा है कि इस मामरे की सुनवाई पूरी होने तक क्या आप क्रिशी कानूनों को रोक सकते हैं लोकसभा के पूर्व महासचीव पीजिटी आचारी ने क्रिशी कानूनों को लेकर सुप्रीम कोट के कमेंट से जुड़े सवालों के जवाब बताते हुए कहा कि बिल पर अमल का अधिकार कारे पालिका का है अमल के लिए नियम और दिशा निर्देश होते हैं क्रिशी कानूनों को लागू करने की नियम अभी बने नहीं है यानि वे लागू ही नहीं है तो फिर उन्हें रोक कैसे सकते हैं खैरब यहां कुछ भी हो दिल्ली के सिंधू बोर्टर पर किसान पिछले कई दिनों से आंदोलन रद है किसानों का कहना है कि वह अपने आंदोलन को किसी भी सूरत में समाप्त नहीं करेंगे वेक्रिशी कानूनों को रद करवा कर ही दम लेंगे ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल KBD Banquets Enterprise